ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल JIWAN JINE KI KLA SPIRITUAL में। मित्रों, यदि आपके जीवन में तनाव, कलह और चिंता है तो आप पांच तरह के फूलों के पौधे अपने घर आंगन में लगा लीजिए या प्रतिदिन इनके ताज़ा फूलों को अपने घर में किसी उचित स्थान पर जल के पात्र में रख दीजिए। निश्चित ही ऐसा करते रहने से आपके जीवन के सारे संताप मिट जाएंगे। मन और मस्तिष्क शांत रहेगा। शांत मन और मस्तिष्क में ही प्रसन्नता होती है। जहाँ प्रसन्नता और हंसी होती है वहीं पर laxmi ji भी होती हैं। जीवन में सुगंध नहीं है तो प्रसन्नता और शांति भी नहीं होती है। तो आज के इस वीडियो में ऐसे ही पांच फूलों के बारे में हम सभी जानते हैं जो कि घर में लगाने से सुख समृद्धि आती है और रोगों का नाश होता है। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिए। पहला फूल है चंपा का फूल। जी हाँ, चंपा को अंग्रेजी में प्लूमेरिया कहते हैं। चंपा के खूबसूरत मंद सुगंधित हल्के सफ़ेद पीले फूल अक्सर पूजा में उपयोग किए जाते हैं। चंपा का वृक्ष मंदिर परिसर और आश्रम के वातावरण को शुद्ध करने के लिए लगाया जाता है। चंपा के वृक्षों का उपयोग घर, पार्क, पार्किंग स्थल और सजावटी पौधे के रूप में भी आप करते हैं आसानी से। हिंदू पौराणिक कथाओं में एक कहावत है, चंपा तुझ में तीन गुण, रंग रूप और वास, अवगुण तुझ में एक ही, भंवर न आए पास। रूप तेज तो राधिके अरु भंवर krishna को दास, इस मर्यादा के लिए भंवर न आए पास। चंपा में पराग नहीं होता है, इसीलिए इसके पुष्प पर मधुमक्खियां कभी भी नहीं बैठती हैं। चंपा को कामदेव के पांच फूलों में गिना जाता है। देवी माँ ललिता अंबिका के चरणों में भी चंपा के फूलों को अन्य फूलों जैसे अशोक, पुन्नाग के साथ सजाया जाता है। चंपा का वृक्ष वास्तु की दृष्टि से सौभाग्य का प्रतीक माना गया है। चंपा मुख्यतः पांच प्रकार की होती है: सोन चंपा, नाग चंपा, कनक चंपा, सुल्तान चंपा और कटहरी चंपा। सभी तरह की चंपा एक से एक अद्भुत और सुंदर होती है और इनकी सुगंध के तो क्या कहने हैं, कभी देखिएगा। दूसरा पौधा है पारिजात का फूल। पारिजात के फूलों को हरसिंगार और शेफालिका भी कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे नाइट जेस्मिन और उर्दू में गुलजाफरी कहते हैं। पारिजात के फूल आपके जीवन में तनाव हटा करके खुशियां ही खुशियां भर सकने की ताकत रखते हैं। पारिजात के ये अद्भुत फूल सिर्फ रात में ही खिलते हैं और सुबह होते होते ये सब मुरझा जाते हैं। यह माना जाता है कि पारिजात के वृक्ष को छूने मात्र से ही व्यक्ति की थकान मिट जाती है। हरिवंश पुराण में इस वृक्ष और फूलों का विस्तार से वर्णन किया गया है। इन फूलों को खास तौर पर लक्ष्मी पूजन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन केवल उन्हीं फूलों को इस्तेमाल किया जाता है जो अपने आप पेड़ से टूट करके नीचे गिर जाते हैं। यह फूल जिसके भी घर आंगन में खिलते हैं वहाँ हमेशा शांति और समृद्धि का निवास होता है। तीसरा फूल है रात रानी के फूल। इसे चांदनी के फूल भी कहते हैं। रात रानी के फूल मदमस्त खुशबू बिखेरते हैं। इसकी खुशबू बहुत दूर तक जाती है। इसके छोटे छोटे फूल गुच्छे में आते हैं तथा रात में खिलते हैं और सवेरे सिकुड़ जाते हैं। रात रानी के फूल साल में पाँच या छः बार आते हैं। हर बार सात से दस दिन तक अपनी खुशबू बिखेर करके बहुत ही शांतिमय और खुशबूदार वातावरण निर्मित कर देते हैं। जिसकी भी नाक में इसकी सुगंध जाती है वह वहीं ठहर जाता है। इसकी सुगंध सूंघते रहने से जीवन के सारे संताप मिट जाते हैं। रात रानी और चमेली के फूलों का इत्र भी बनता है। रात रानी और चमेली के फूलों से महिलाएं गजरा बनाती हैं जो बालों में लगाया जाता है। रात रानी का पौधा एक सदाबहार झाड़ी वाला तेरह फुट तक हो सकता है। इसका पौधा, इसकी पत्तियां सरल, संकीर्ण, चाकू जैसी लंबी, चिकनी और चमकदार होती हैं। फूल एक दुबला ट्यूबलर जैसा, साथ ही हरा और सफ़ेद होता है। चौथा अब फूल जो है वो जानते हैं कौन सा है, रजनीगंधा। रजनीगंधा का पौधा पूरे भारत में पाया जाता है। मैदानी क्षेत्रों में अप्रैल से सितंबर तथा पहाड़ी क्षेत्रों में जून से सितंबर महीने में फूल निकलते हैं। इसके रजनीगंधा की तीन किस्में होती हैं। रजनीगंधा के फूलों का उपयोग माला और गुलदस्ते बनाने में किया जाता है। इसकी लंबी डंडियों को सजावट के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। इसका सुगंधित तेल और इत्र भी बनता है। इसके कई सारे औषधीय गुण भी होते हैं। इसके अलावा पांचवा है मोगरा। इसे संस्कृत में मालती तथा मल्लिका कहते हैं। मोगरे के फूल गर्मियों में खिलते हैं। इसकी भीनी भीनी महक से तन और मन को ठंडक का एहसास होता है। इसका फूल सफ़ेद रंग का होता है। जैसे जैसे गर्मी बढ़ती है इसकी सुगंध आपको गर्मी के एहसास से दूर रखती है। मोगरा कोढ़, मुंह और आंख के रोगों में लाभ देता है। छठा है जूही के फूल। जूही की झाड़ी अपने सुगंध वाले फूलों के कारण बगीचों में लगाई जाती है। जूही के फूल छोटे तथा सफ़ेद रंग के होते हैं और चमेली से मिलते जुलते होते हैं। फूल वर्षा ऋतु में खिलते हैं, यानी कि अब जो मौसम आ रहा है इसी में इसकी सुगंध से मन और मस्तिष्क के सारे तनाव हट जाते हैं और यह वातावरण को शुद्ध बना देता है। तो ये ऐसे फूल हैं जो कि आपके जीवन से अवसाद को दूर कर देते हैं और आपके जीवन को कारगर और सार्थक बना देते हैं। तो इन फूलों का प्रयोग कीजिए और लाभ प्राप्त कीजिए। यह आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही। विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे।